सेकंड नंबर देखते हैं, टू नंबर। यहाँ पे मान लेते हैं, माना y बराबर में e to the power x plus में साइन x बटा में वन प्लस log x। चलिए इसको डायरेक्ट डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं u बाई we पे, तो log लगाने की क्या जरूरत है, ऐसे ही हो जाएगा। Differentiating with respect to x, log लगाने से थोड़ा सा झमेला हो जाता है। वैसे क्वेश्चन आपको आने वाले हैं जिसमें log लगा के ही बनाना पड़ेगा। आगे चलिए, यहाँ पे देखो नीचे वाले का स्क्वायर हो जाएगा, भी का स्क्वायर होगा ना, तो वन प्लस log x का स्क्वायर, ठीक है। अच्छा इसका डिफ्रेंसिएशन तो e to the power x का डिफ्रेंसिएशन वही हो जाएगा साइन का कॉस x, फिर इनटू में इसको वैसे ही लिखेंगे one plus log x minus ऊपर e to the power x plus sine x को वैसे ही रख देंगे, और वन का डिफ्रेंसिएशन जीरो, log x का डिफ्रेंसिएशन वन बाई एक्स। चलिए अब एक काम करते हैं, ऊपर एलसीएम ले लेते हैं। चलिए तो यहाँ पे एलसीएम लोगे तो किस तरह से, तो ऊपर एलसीएम यहाँ पर हो जाएगा आपका x, x जाके इसमें इंटू करेगा ना, यहाँ कुछ नहीं तो डिनोमिनेटर में इसके वन डाल दो, वन और x का एलसीएम लिए है। चलिए अब इसमें भाग करेंगे x, x जाके ऊपर इंटू करेगा तो आ जाएगा आपका वन प्लस log x, थोड़ा इसको ठीक कर देता हूं मैं यहाँ पर, इंटू में x और फिर इसको लिख देता हूं e to the power x plus cos x minus e to the power x, अच्छा यहाँ प्लस माइनस माइनस हो जाएगा ना साइन x, और यहाँ बटा में है आपके log x one plus log x, one plus log x का होल स्क्वायर, या इसे इंटू कर जाएगा, यानी कि आ जाएगा आपका d y by d x का value one plus log x into x e to the power x cos x minus e to the power x minus sine x बटा में आपका हो जाएगा x इंटू में वन प्लस log x का होल स्क्वायर। समझ गए? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए।